नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका let's crack UPSC CSE Hindi के इस प्लेटफॉर्म पर, जहां पर हम बात कर रहे हैं आधुनिक भारत के इतिहास की, जहां पर हम बात कर रहे हैं Modern Indian History की। Modern Indian History में अब तक हमने देखा कि कैसे यूरोपीय कंपनियों का भारत में आगमन होता है। हमने हर एक यूरोपीय कंपनी का अध्ययन किया, हमने पुर्तगालियों का अध्ययन किया, किस तरीके से वो इंडिया में इस्टेब्लिश हुए, किस तरह से लगभग 100 से 120 सालों तक उनकी हेजेमनी रही पूरे इंडिया पर, उन इंडिया पूरे यूरोपीय व्यापार पर उनका एकाधिकार रहा। फिर हमने ये भी देखा कि कैसे अंग्रेज भारत में आए, अंग्रेजों ने किस तरीके से अपनी साम्राज्यवादी नीति को आगे बढ़ाया। बेदरा के युद्ध में उन्होंने डचों को बाहर किया। 1612 में सूरत में एक लड़ाई करके पुर्तगालियों को सेटल किया। 1746 से 1758 तक फ्रांसीसियों के साथ युद्ध लड़के, फ्रेंच के साथ कर्नाटक का युद्ध लड़के, कर्नाटक को भी, अ, फ्रांस को भी उन्होंने इस यूरोपीय व्यापार की रेस से बाहर कर दिया। इसके बाद हमने जो पिछला लेक्चर है उसमें हमने समझा था कि आखिर उपनिवेशवाद क्या होता है, आखिर कॉलोनियलिज्म क्या होता है। हमने उपनिवेशवाद के अलग-अलग आयामों को देखा था, जो कॉलोनियलिज्म होता है उसके अलग-अलग आयामों को हमने देखा था। हमने ये देखा था एक चीज़ को सेंटर में रख के कि इंडिया में जितने भी कार्य किए गए, चाहे वो आर्थिक हों, सामाजिक हों, राजनीतिक हों, उन सभी कारणों के केंद्र में क्या रहता है, उपनिवेशवाद रहता है। उन सभी के सभी कारकों के केंद्र में, सेंटर में क्या रहता है, उपनिवेशवाद रहता है। अब आज से हमें एक नया टॉपिक स्टार्ट करना है। इस टॉपिक का नाम है भारत में ब्रिटिश का साम्राज्यवादी विस्तार। जो इंडिया में ब्रिटेन का इंपीरियलिज्म मेजर्स है वो किस प्रकार से बढ़ते हैं उसको, अ, अब हमें डिस्कस करना है। कैसे भारत में छोटे-छोटे जो राज्य होते हैं उनको ये अपने कब्जे में लेते हैं और एक बड़े ब्रिटिश साम्राज्य की स्थापना भारत में होती है जो ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा गवर्न किया जाता है, और कैसे एक छोटी सी व्यापारिक कंपनी अब पूरे इंडिया को अपने कब्जे में लेने वाली है, ये कहानी हमें आज से पढ़ना शुरू करना है। अ, टाइमिंग के बारे में मैं बता दूं तो आपको शाम को 5:30 बजे लेक्चर मिलेगा। अल्टरनेट डेज पे लेक्चर आएगा क्योंकि एक दिन मेरा वर्ल्ड ज्योग्राफी का लेक्चर आएगा जो कि एम पी पी एस सी वाले चैनल पे आ रहा है, लेकिन उस चैनल उसमें जो कंटेंट मैं दे रहा हूँ वो UPSC के लिए भी यूज़फुल है। आप चाह के एक बार चेक कर सकते हैं कि सारा कंटेंट आपको UPSC के भी काम आएगा। बहुत डिटेल से हम वहाँ पर वर्ल्ड ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं, बस चैनल का अंतर है, यहाँ हम UPSC वाले में पढ़ रहे हैं, वहाँ एमपी वाले में पढ़ रहे हैं। दूसरी बात, अल्टरनेट डेज पे लेक्चर रहेगा। आज एक दिन modern history, एक दिन वर्ल्ड ज्योग्राफी, एक दिन modern history, एक दिन वर्ल्ड ज्योग्राफी। चलिए शुरू करते हैं फिर हमारे आज के अध्याय को, और एक नए तरीके से हम पढ़ते हैं पूरी की पूरी चीज़ों को। मैंने कुछ तरीका चेंज किया है पढ़ाने का, I wish आपको ये तरीका पसंद आएगा।
ओके, आगे बढ़ने से पहले दोस्त मैं आपको बता दूं कि Unacademy का हमारा प्लस प्लेटफॉर्म है जहां पर बहुत सारे कोर्सेज चल रहे हैं। हिंदी मीडियम के लिए आप देख सकते हैं दो साल का एक बैच कोर्स चल रहा है जिसमें मृणाल पटेल, दीपांशु सिंह, स्नेहल त्रिपाठी, बहुत बड़े बड़े टीचर्स आपको कंप्लीट प्रिपरेशन करा रहे हैं। पूरा का पूरा एक कोर्स है। एक और कोर्स चल रहा है 2020 के लिए जो चल रहा था प्रीलिम्स के लिए, अब प्रीलिम्स आगे बढ़ गया है, तो ये कोर्स भी आप ज्वाइन कर सकते हैं जिसमें अनुज गर्ग सर हैं, मृणाल सर हैं और गुर्जर सर हैं, ये मिलकर के आपको पढ़ा रहे हैं। दो सौ पैंसठ क्लासों का ये कोर्स है जिसमें कंप्लीट प्रिपरेशन आपको कराई जाएगी प्रीलिम्स और मेंस 2020 की पूरी की पूरी तैयारी। इसके अलावा ऑप्शनल के कोर्सेज हैं, हर एक चीज़ के कोर्सेज वहाँ आपको मिलेंगे। आंसर राइटिंग प्रैक्टिस है, प्रीलिम्स के क्विजेज आपको वहाँ पर मिलेंगे। रोमन सैनी सर भी वहाँ पर क्लासेस ले रहे हैं, अभी उनकी ऐसे वाली क्लासेस चल रही है। तो हर एक चीज़ की कंप्लीट प्रिपरेशन आप कर सकते हैं एक सिंगल प्लेटफॉर्म पर। और ऐसा नहीं है कि आपको कोई भी पढ़ा रहा है, there are some best faculties of India. आप सभी इन फैकल्टीज़ से परिचित हैं जो कि जाने माने फैकल्टीज़ हैं। You know very well Deepanshu sir के बारे में, मृणाल सर के बारे में। और इसके अलावा टेस्ट सीरीज़ भी वहाँ पर अवेलेबल है। तो एक बहुत बढ़िया प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप UPSC की कंप्लीट प्रिपरेशन अच्छे तरीके से कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप UPSC की तैयारी करना चाहते हैं, सीरियस होकर तैयारी करना चाहते हैं, then you can join our plus platform. उसके लिए आपको करना ये होगा कि आपको सबसे पहले Unacademy ऐप को डाउनलोड करना है दोस्त, और UPSC CSE का गोल सेलेक्ट करना है। गोल सेलेक्ट करने के बाद एक साल का आप चार्ज देखेंगे तो आपको फोर्टी थाउजेंड मिलेगा और अभी ऑफर चल रहा है कोविड की वजह से, तो दो साल का ऑफर आपको फोर्टी एट थाउजेंड में दो साल की पूरी तैयारी आप कर सकते हैं। लेकिन दोस्त अगर आप मेरा कोड यहाँ पर अप्लाई करते हैं एस जी टेन, अगर आप एस जी टेन मेरा कोड अप्लाई करते हैं तो आपको टेन परसेंट का इमीडिएट डिस्काउंट मिलेगा और चालीस हज़ार का यही कोर्स आपको छत्तीस हज़ार रुपये में पड़ेगा और दो साल का कोर्स तैंतालीस हज़ार दो सौ रुपये में मिलेगा। इतना करने के बाद आप पूरी कंप्लीट प्रिपरेशन एक प्लेटफॉर्म पर कर पाएंगे। So if you want to join, use my code S G ten. किसी भी प्रकार के डिस्काउंट के लिए आप मेरा कोड यूज़ कर सकते हैं और टेन परसेंट का इमीडिएट डिस्काउंट Unacademy पर आपको मिल जाएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी को। और हम क्या पढ़ रहे हैं तो हम ब्रिटिश सरकार और क्षेत्रीय शक्तियों के बारे में बात कर रहे थे, हम ब्रिटिश गवर्नमेंट और रीजनल पावर्स के बारे में बात कर रहे थे। हमने देखा कि उपनिवेशवाद को हम समझ चुके हैं, कॉलोनियलिज्म को हम बहुत अच्छे से समझ चुके हैं, हमने इसके सारे आयामों को डिस्कस कर लिया है और सारी बातें हम पढ़ चुके हैं। आज से हमें बंगाल की कहानी को प्रारंभ करना है, बंगाल के बारे में हमें बात करनी है।
इसके बाद हम मैसूर की बात करेंगे, इसके बाद हम मराठा संघर्ष की बात करेंगे, मराठाओं के बाद पंजाब की हम बात करेंगे और उसके बाद हम अवध की बात करेंगे। फिलहाल हमें बंगाल के बारे में बात करनी है, बहुत डिटेल में हमें बंगाल की सिचुएशन को डिस्कस करना है और जब पूरे बंगाल को हम तीन लेक्चर में लगभग ख़त्म करेंगे उसके बाद हम अगले टॉपिक पर चलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और समझते हैं बंगाल की पूरी की पूरी कहानी को, कै-, कैसे बंगाल में अंग्रेज आए, बंगाल इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण क्यों था और कैसे बंगाल ही वो जगह बनती है जहां से पूरे के पूरे राष्ट्रीय आंदोलन का सूत्रपात होता है, जहां पर पूरे के पूरे नेशनल मूवमेंट का एक फाउंडेशन क्रिएट होता है, वो जगह होती है बंगाल। दूसरी बात, सारी क्लासेस बाइलिंगुअल हैं तो जितने भी लोग हैं इंग्लिश मीडियम हिंदी मीडियम आपको दिक्कत नहीं जाएगी, पूरे नोट्स भी आपको बाइलिंगुअल फॉर्म में दिए जाएंगे, सो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। चलिए शुरू करते हैं, इसको पढ़ना स्टार्ट करते हैं बंगाल की कहानी को। अब दो मिनट के लिए मैं आपको पीपीटी आखिरी में दिखाऊंगा, सबसे आखिरी के दस मिनट में मैं आपको पूरी पीपीटी दिखा दूंगा। पहले मैं आपको एक पूरी कहानी समझा रहा हूं, उसके आखिरी में हम पीपीटी देख लेंगे तो आपको पूरी कहानी क्लियर हो जाएगी। ओके, तो पहले हम समझ लेते हैं चीज़ों को, फिर हम कहानी स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बंगाल की बात करें तो बंगाल क्या है साहब, इसके बारे में समझ लेते हैं। तो बंगाल मुगल शासन के अधीन, अच्छा बंगाल की कहानी स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी बात बता दूं कि जिस बंगाल का यहां हम अध्ययन करने वाले हैं वो बंगाल का टाइम पीरियड है 1651 से लेकर के 1947 तक की बंगाल की घटनाओं का अध्ययन हम आधुनिक भारत के इतिहास में करते हैं। इससे पहले जो बंगाल की कहानी है उसका अध्ययन मध्यकालीन भारत और प्राचीन भारत में किया जाता है। तो जिस बंगाल की बात हम करेंगे अब और आगे जितने भी आधुनिक भारत के लेक्चर की हम बात करेंगे उसमें हम बात करेंगे 1651 से लेकर के 1947 तक के बंगाल की। ओके, अब बंगाल के बारे में कुछ बातें, सिचुएशन, लोकेशन आप जानते हैं। इस जगह पर बंगाल की लोकेशन है, जो बांग्लादेश वाला इलाका है वो भी उस समय बंगाल में ही आता था। ओके, ये कौन सी जगह है तो ये बंगाल है साहब, इसके बारे में आप जानते हैं। यहाँ पर बंगाल की खाड़ी है, मतलब इसको तटीय क्षेत्र मिल जाता है, इसको समुद्री मार्ग यहाँ से मिल जाता है। पहला पॉइंट दोस्त आपको बंगाल के बारे में ये पता होना चाहिए कि जो बंगाल है वो मुगल शासन के अधीन, इस एज की बात कर रहे हैं हम, वो मुगल शासन के अधीन, वो मुगल शासन में एक, एक राज्य था और राज्य को प्रांत या सूबा कहा जाता था। क्या कहा जाता था? प्रांत या सूबा कहा जाता था। तो बंगाल के बारे में पहली बात जो आपको याद रखनी है कि बंगाल क्या था, तो बंगाल मुगल शासन के अधीन, जो उस समय पर भारत में इतना बड़ा मुगल साम्राज्य हुआ करता था, उसके अधीन उसका एक राज्य था, उसका एक प्रांत था, उसका एक सूबा था। Bengal was a state under the Mughal, under the Mughal rule. अब ये जो बंगाल का इलाका है, तो इस बंगाल के इलाके में क्या-क्या आता था? तो बंगाल के इलाके में बंगाल के अलावा, बंगाल के अलावा उड़ीसा, उड़ीसा और बिहार का क्षेत्र भी आता था। उड़ीसा और बिहार का क्षेत्र भी इसी के तहत आता था। उड़ीसा और बिहार का जो इलाका है वो भी बंगाल के अंडर में ही उस समय आता था और बंगाल का जो नवाब होता था वो उड़ीसा और बिहार पर भी पूरा अधिकार रखता था और सारा इलाका उसके कब्जे में आता था। अब अगर हम सोलह सौ इक्यावन से लेकर के सोलह सौ इक्यावन से लेकर के सत्रह सौ सात तक की बात करें तो इस समय जो बंगाल है वो एक मजबूत स्थिति में है। इस समय बंगाल जो है वो एक मजबूत स्थिति में है, स्ट्रॉन्ग पोजीशन में है। उसका कारण ये है कि चूंकि ये मुगल साम्राज्य के अंतर्गत आता था और इस समय जो मुगल बादशाह है, जो इस समय मुगल बादशाह है वो औरंगजेब था। कौन था वो? वो औरंगजेब था, औरंगजेब। और औरंगजेब के समय पर आपको एक सशक्त प्रशासन देखने के लिए मिलता है। आपको क्या देखने के लिए मिलता है? आपको एक पावरफुल एडमिनिस्ट्रेशन देखने के लिए मिलता है, आपको एक सशक्त प्रशासन देखने के लिए मिलता है। तो जिस समय हम सोलह सौ इक्यावन से सत्रह सौ सात के बीच की बात करें, अगर हम सोलह सौ इक्यावन से सत्रह सौ सात की बात करें तो यहाँ इस समय बहुत मजबूत स्थिति में बंगाल है। उसका एक सबसे बड़ा कारण यह है कि बंगाल इस समय मुगल साम्राज्य के अंतर्गत आता है और जो इस समय मुगल बादशाह है औरंगजेब, वो एक सशक्त राजा है। तो इस समय यहाँ पर आपको कोई विद्रोह देखने के लिए नहीं मिलता है, सारी चीजें बहुत स्मूथली काम कर रही हैं। और जो ये मुगल बादशाह है औरंगजेब या बादशाह, तो वो किसी भी प्रांत में, किसी भी सूबे में या किसी भी राज्य में दो अधिकारियों के माध्यम से शासन किया करता था। दो रूलर्स, दो एड, दो जो अधिकारी होते थे, ऑफिसर होते थे, उनके माध्यम से शासन किया करता था। कौन-कौन से ऑफिसर? तो एक हुआ करता था सूबेदार, एक हुआ करता था सूबेदार जिसको एक प्रकार से यहाँ का नवाब कहा जाता था, जो यहाँ का हेड होता था। और जब औरंगजेब राज कर रहा था तो उस समय यहाँ का सूबेदार अजीमुशान था। कौन था? अजीमुशान था। और दूसरा अधिकारी होता था दीवान। दीवान का मतलब होता था वित्त मंत्री, फाइनेंस मिनिस्टर। और इस समय यहाँ का फाइनेंस मिनिस्टर मुर्शिद कुली खान था। कौन था? मुर्शिद कुली खान था। ओके, मुर्शिद कुली खान था। तो अब तक हमें क्या पता पड़ा कि देखिए जो बंगाल है वो मुगल साम्राज्य का एक प्रांत हुआ करता था और सोलह सौ इक्यावन से सत्रह सौ सात के बीच में जब मुगल शासक औरंगजेब का शासन हुआ करता था तो उस समय बंगाल का शासन दो लोग संभाला करते थे।
एक बंगाल में एक सूबेदार होता था और दूसरा दीवान होता था। तो सूबेदार या नवाब उस समय पे अजीमुशान हुआ करता था जब औरंगजेब का शासन था, और जो दीवान है, जो फाइनेंस मिनिस्टर है, वो मुर्शिद कुली खां हुआ करता था। कौन हुआ करता था? मुर्शिद कुली खान उस समय पर फाइनेंस मिनिस्टर हुआ करता था। इसी मुर्शिद कुली खान को, इसी मुर्शिद कुली खान को आप सभी लोग जानते हैं कि मुर्शिद कुली खान को 1707 में, 1717 में जब औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है तो 1717 में जो फर्रुखसियर है, जो फर्रुखसियर है, तो फर्रुखसियर के द्वारा ही मुर्शिद कुली खान को क्या बना दिया जाता है? नवाब बना दिया जाता है बंगाल का। अब वो कहानी हम बाद में डिस्कस करेंगे कि मुर्शिद कुली खान आखिरी नवाब था जिसे बंगाल, जिसे मुगल बादशाह के द्वारा नियुक्त किया गया था। और 1707 में ही फर्रुखसियर अंग्रेजों के लिए शाही फरमान जारी करता है जिसे कंपनी का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। लेकिन ये कहानी कुछ देर के बाद हम डिस्कस करेंगे कि शाही फरमान ने कैसे नवाबों की मुश्किलें बनाई, कैसे शाही फरमान ही वो एक प्रमुख वजह बनता है जिसकी वजह से पलासी का युद्ध होता है। अभी तक की कहानी दोस्त हमें इतनी याद रखनी है कि 1707 तक बंगाल की स्थिति बहुत मजबूत रहती है। उसका सबसे बड़ा कारण यही रहता है कि इस समय जो मुगल बादशाह औरंगजेब है वो एक बहुत मजबूत राजा है, वो एक स्ट्रांग लीडर है। लेकिन उसके बाद आप जानते हैं कि जैसे ही औरंगजेब की मृत्यु होती है, मुगल साम्राज्य का पतन होने लगता है और उसके सारे राज्य भी धीरे-धीरे खत्म होने लगते हैं। अगली बात हमने ये देखी कि जब औरंगजेब का शासनकाल था उस समय यहाँ का जो सूबेदार हुआ करता था वो अजीमुशान हुआ करता था, और इस समय जो यहाँ पर दीवान हुआ करता था वो मुर्शिद कुली खान हुआ करता था। फिर 1717 में, 1717 में जब फर्रुखसियर नया बादशाह बनता है, मुगल बादशाह बनता है, तो फर्रुखसियर दो काम करता है 1717 में। 1717 में सबसे पहला काम वो ये करता है कि जो बंगाल है उसका सूबेदार या नवाब वो नियुक्त करता है मुर्शिद कुली खान को, और 1717 में ही वो अंग्रेजों के लिए एक शाही फरमान जारी करता है जिसकी कहानी हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो ये तो हमें ये पता पड़ गया कि सर ये हमें बंगाल की पॉलिटिकल सिचुएशन समझ में आ गई कि बंगाल में राजनीति किस प्रकार की हो रही थी, किस प्रकार से चीजें वहां पर चल रही थी। अब अगला सवाल ये आपके दिमाग में आना चाहिए कि सर बंगाल की विशेषताएं क्या थी, ऐसा क्या विशेष था बंगाल में जिसके लिए अंग्रेजों ने इतनी बड़ी बड़ी लड़ाइयां लड़ ली। तो बंगाल में ऐसे क्या फीचर्स थे जिसकी वजह से अंग्रेज इतने ज्यादा ललायत हुए बंगाल की ओर। तो दोस्त पहला पॉइंट आपको याद रखना है कि जो बंगाल है वो आर्थिक, वो आर्थिक और भौगोलिक रूप से, आर्थिक और भौगोलिक रूप से, आर्थिक और भौगोलिक रूप से सशक्त था।
जो बंगाल है वो कैसा था? वो आर्थिक और भौगोलिक रूप से बहुत ज़्यादा सशक्त था। वो इकोनॉमिकली और ज्योग्राफिकली एक स्ट्रॉन्ग स्टेट था। उसकी आर्थिक स्थिति भी बहुत अच्छी थी और जिस जगह पर बंगाल लोकेटेड था वो जगह बहुत अच्छी थी, क्योंकि हम सभी जानते हैं यहाँ पर बंगाल की खाड़ी है। बंगाल की खाड़ी उसे समुद्र से जोड़ती है, बंगाल में समुद्री परिवहन को पॉसिबल बनाती है। यही कारण है कि इकोनॉमिकल और ज्योग्राफिकल दोनों ही लोकेशन बंगाल की अच्छी थी। कैसे थी समझते हैं। सबसे पहला पॉइंट दोस्त यहाँ पर आपको यह याद रखना है कि बंगाल में बहुत ज़्यादा उपजाऊ भूमि हुआ करती थी, बहुत ज़्यादा फर्टाइल लैंड हुआ करता था। कैसा लैंड हुआ करता था? बहुत ज़्यादा उपजाऊ भूमि बंगाल में हुआ करती थी, बहुत ज़्यादा फर्टाइल लैंड यहाँ पर हुआ करता था। कपास, जूट वगैरह का बहुत अच्छी मात्रा में, बड़ी मात्रा में यहाँ पर उत्पादन हुआ करता था। चावल का यहाँ पर बड़ी मात्रा में उत्पादन हुआ करता था। तो एक बहुत अच्छी जगह थी, स्पेशली अगर आप टेक्सटाइल इंडस्ट्री में हैं तो टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए यहाँ पर जूट वगैरह का उत्पादन बहुत ज़्यादा था, चावल वगैरह का उत्पादन यहाँ पर बहुत ज़्यादा था। पहली बात। दूसरी बात है, यहाँ पर जो कारीगर थे, यहाँ पर जो कारीगर थे खासतौर पर जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री में काम करते थे, तो वो बहुत अच्छी किस्म का कपड़ा बनाते थे और यहाँ पर बड़ी मात्रा में कपड़ों का व्यापार होता था और अच्छी खासे कपड़ों का व्यापार यहाँ पर होता था। तीसरी सबसे बड़ी बात जो बंगाल को सबसे स्ट्रांग बनाती है वो है यहाँ पर समुद्री परिवहन का होना। वो है समुद्री परिवहन का होना, वो है यहाँ पर आपका सी रूट का होना। यहाँ पर समुद्री परिवहन आसान था और जो समुद्री परिवहन है वो आपको दो चीज़ें प्रदान करता है। समुद्री परिवहन आपको धन भी प्रदान करता है और समुद्री परिवहन आपको बल भी प्रदान करता है। जो समुद्री परिवहन होता है तो वो आपके लिए पैसा भी प्रदान करता है, क्योंकि व्यापार बहुत आसानी से होता है, ट्रेड बहुत आसानी से होता है। और बल, अगर आपके पास एक सशक्त नौसेना है, if you have a very strong navy, तो फिर वो आपको बहुत पावर भी प्रोवाइड करता है। बिकॉज हम जानते हैं कि जब हमने पहला कारण देखा था कि यूरोपियों की भारत में सफलता के सबसे बड़े कारण क्या रहे, तो उसमें एक बहुत बड़ा कारण था कि यूरोपियों के पास बहुत सशक्त नौसेना हुआ करती थी, उनके पास बहुत स्ट्रॉन्ग नेवी हुआ करती थी। और यही नेवी आगे जाकर के हम देखेंगे कि जब फुल्का लीप में, फुल्टा लीप में जाकर के अंग्रेज छुप जाते हैं तो वहाँ से फिर एक स्ट्रॉन्ग नेवी की मदद से रॉबर्ट क्लाइव वॉटसन आते हैं और बंगाल पर कब्जा करते हैं। तो जो नौसेना है, जो समुद्र है, वो आपको दोनों चीज़ें प्रदान करता है। वेल्थ भी प्रदान करता है क्योंकि वहाँ से बहुत ज़्यादा व्यापार आपको मिलता है, और दूसरी बात आपको बहुत ज़्यादा बल भी प्रदान करता है, आपको बहुत सारी शक्ति भी प्रदान करता है। क्लियर? ये चीज़ आपको याद रखनी है। और चौथी बात जो बंगाल के बारे में है कि बंगाल में शांति थी। बंगाल में क्या था? तो बंगाल में पीस था भैया।
बंगाल में पीस था। और आप जानते हैं दोस्त की शांति किसी भी राज्य की समृद्धि के लिए, किसी भी राज्य में व्यापार की उन्नति के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। जो पीस होता है वो किसी भी स्टेट की प्रोग्रेस के लिए, किसी भी स्टेट की प्रॉस्पेरिटी के लिए सबसे पहली शर्त होती है, वो पहली कंडीशन होती है। इवन जब आप ease of doing business index की बात करते हैं तो उसमें लॉ एंड ऑर्डर की भी बात की जाती है कि आपके यहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर कितना अच्छा है। बिकॉज अगर आपके यहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर अच्छा नहीं है तो कोई भी कंपनी आपके यहाँ व्यापार करने क्यों आएगी, बिकॉज उससे कंपनी का फायदा नहीं होगा। अगर वो लॉ एंड ऑर्डर अच्छा नहीं है then why would any company would come to your country and for a trade. Okay, शांति थी। अब इस शांति का अर्थ क्या है? शांति का अर्थ यह है कि अगर आप 1717 से लेकर के 1707 से लेकर के खासतौर पे 1751 तक का इतिहास देखें पूरे के पूरे भारत का, तो बंगाल को अगर आप छोड़ दीजिए तो पूरे भारत में क्या हो रहा था? एक तरफ मराठों का संघर्ष हो रहा है, जो मराठों हैं उनका संघर्ष लगातार जारी है। दूसरी तरफ आप भारत में देख रहे हो तो नादिर शाह का आक्रमण हो रहा है। कभी आप देख रहे हो तो आपको अहमद शाह अब्दाली का आक्रमण देखने के लिए मिल रहा है। तो पूरे भारत में आप देखें तो अशांति है, पूरे भारत में इस समय पर युद्ध चल रहे हैं, वहां पर किसी भी प्रकार की शांति आपको देखने के लिए नहीं मिलती है। अलग-अलग जगह पर अलग-अलग चीजें आपको होते हुए दिखाई दे रही हैं, तो शांति नहीं है। और ट्रेड इस कारण से क्या हो रहा है, जो दूसरे इलाके का ट्रेड है वो लगातार कमजोर हो रहा है, लेकिन बंगाल इस समय एक सशक्त स्थिति में है, वहां पर शांति है, वहां पर ऐसा कोई बड़ा विद्रोह नहीं हो रहा है, जिस कारण से बंगाल में लगातार व्यापार फल फूल रहा है और ये राज्य लगातार प्रॉस्परस होता जा रहा है। और अच्छी बात यहाँ पर यह रही कि जैसे ही मुगल साम्राज्य का अंत होता है, 1707 के बाद औरंगजेब का जैसे ही अंत होता है, तो फॉर्चुनेटली मुर्शिद कुली खान के रूप में एक अच्छा लीडर बंगाल को मिलता है। And Murshid Quli Khan was a very good leader. उसने बहुत ज़्यादा रिफॉर्म किए, उसने तकावी ऋण व्यवस्था को स्टार्ट किया था किसानों को बढ़ावा देने के लिए। जो क्रूअल ज़मींदार हुआ करते थे, जो बड़े छोटे ज़मींदार थे जो बहुत ज़्यादा प्रताड़ित करते थे, उन सभी ज़मींदारों की भूमि को छीन करके उसे खालसा भूमि में परिवर्तित कर दिया था। जो टैक्सेशन सिस्टम था उसको बेहतर बनाया था, हर जगह पर उसने शांति व्यवस्था स्थापित करके रखी थी। और इसके बाद अलीवर्दी खां जो आया, और अलीवर्दी खां भी फॉर्चुनेटली एक अच्छा लीडर था, उसने भी बंगाल को अच्छे तरीके से लीड किया। तो ओवरऑल देखने को हमें यही मिलता है कि बंगाल में अच्छी खासी शांति व्याप्त है, जिस कारण से यहाँ पर व्यापार बहुत तेजी से बढ़ रहा है, जिस कारण से यहाँ पर ट्रेड बहुत तरीके से बढ़ रहा है। अब सवाल ये आता है कि ठीक है सर, आपने ये बात कह दी, लेकिन हम क्यों माने कि यहाँ पर ऐसा था? इसका प्रमाण क्या है कि बंगाल उस समय पर आर्थिक रूप से सशक्त था, जो बंगाल है वो इकोनॉमिकली बहुत ज़्यादा स्ट्रांग था। तो अब मैं आपको इसका प्रमाण देता हूं कि इसका प्रमाण क्या है, आखिरकार इस बात का सबूत क्या है कि उस समय पर बंगाल एक बहुत अच्छी अवस्था में था। तो पहला इसका दोस्त प्रमाण यह है कि ब्रिटेन, ब्रिटेन का एशिया से जितना भी व्यापार होता था तो उसका 60% व्यापार वो सिर्फ और सिर्फ बंगाल से किया करते थे। तो ब्रिटेन का एशिया से जितना भी व्यापार होता था, हम सिर्फ इंडिया की बात नहीं कर रहे हैं, हम एशिया की बात कर रहे हैं। तो ब्रिटेन का जितना भी व्यापार एशिया से हुआ करता था उसका 60% ट्रेड वो बंगाल से किया करते थे। उसका 60% जो व्यापार है वो बंगाल के थ्रू होता था। बंगाल से उनको बड़ी मात्रा में कच्चा माल मिलता था, बड़ी मात्रा में उनको रॉ मटेरियल मिलता था। और उससे पहले 1750 से पहले जब तक कि वहां पर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन नहीं आया तो रॉ मटेरियल के अलावा वो यहाँ से फिनिश गुड्स लेकर के जाते थे, वो यहाँ से तैयार माल लेकर के जाते थे। तो बड़ी मात्रा में उनको तैयार माल भी यहाँ से मिलता था और बहुत बड़ा व्यापार जो है उनको बंगाल से ही मिलता था। एक बड़ा व्यापार उनको, बड़ा व्यापार उनको बंगाल से मिलता था। अगर हम खुद बंगाल की अर्निंग की बात करें तो 1706 से लेकर के 1756 तक बंगाल ने, खुद बंगाल ने साढ़े छह करोड़ रुपए की चांदी अर्जित की थी। साढ़े छह करोड़ रुपए की चांदी जो है वो अर्जित की थी। ढाई करोड़ रुपए से कि ज़्यादा का व्यापार सौदे उन्होंने किए थे। तो बहुत बड़ा व्यापार हो रहा था। साढ़े छह करोड़ रुपए की चांदी आप बात कर रहे हैं 1750 के बीच की, 1706 से 1756 के बीच की आप बात कर रहे हैं, जब 6.5 करोड़ रुपीस का सिल्वर अर्न किया था खुद बंगाल ने। और बंगाल से क्या होता था कि बंगाल का जो हुगली बंदरगाह है, बंगाल का जो हुगली बंदरगाह है, जो हुगली पोर्ट है, तो वहां से बड़ी मात्रा में चीज़ों को निर्यात किया जाता था। और यहाँ से निर्यात सिर्फ और सिर्फ यूरोपीय कंपनियों को नहीं किया जाता था। यहाँ से जो निर्यात है, यहाँ से जो एक्सपोर्ट है वो यूरोप के लिए तो किया जाता था, लेकिन यूरोप के अलावा यहाँ से एक्सपोर्ट फारस के लिए भी किया जाता था, पर्शिया के लिए भी किया जाता था, अरेबियन वर्ल्ड के लिए भी किया जाता था। तो आप समझ सकते हैं कि कितनी स्ट्रॉन्ग पोजीशन में उस समय पर बंगाल था, कितनी अच्छी कंडीशन में उस समय बंगाल में चीज़ें हो रही थीं और बंगाल बहुत अच्छे तरीके से आगे बढ़ रहा था। ये पूरी कहानी आपको बंगाल की यहाँ पर दिखाई देती है, ये सारी स्टोरी आपको यहाँ की बंगाल की दिखाई देती है। तो यहाँ तक तो सर हमने बंगाल को समझ लिया, यहाँ तक तो हमने पूरी बात कर ली कि बंगाल में किस तरीके से चीज़ें आगे बढ़ी, कैसे बंगाल एक आर्थिक रूप से सशक्त प्रदेश बना। अब अगला सवाल ये आता है कि अंग्रेजों का यहाँ पर इंटरेस्ट क्यों बना। अब अगला सवाल क्या आता है कि अंग्रेज यहाँ पर कैसे आए। अब देखना सवाल क्या क्या आएगा कि ब्रिटिशर्स यहाँ पर कैसे आए, और क्यों उन्होंने यहाँ पर दो बड़े युद्ध लड़ लिए, पलासी और बक्सर का? क्यों उन्होंने यहाँ पर दो बड़े युद्ध लड़ लिए, एक पलासी का युद्ध और एक बक्सर का युद्ध? तो अब हमें समझना है कि अंग्रेजों का यहाँ आने का क्या बड़ा कारण था, क्या वो चीज़ें थी जो अंग्रेजों को लेकर के आई। अब दो मिनट आपको अंग्रेजों की पूरी कहानी समझना पड़ेगा, फिर आप इस कहानी से उसको रिलेट कर पाएंगे। I wish यहाँ तक की सारी चीज़ें आपको क्लियर हैं। तो अब ये बंगाल की स्टोरी को देखिए, जब इतिहास आप पढ़ते हैं तो मैं हमेशा कहता हूं कि इतिहास को थोड़ा सा थोड़ा सा अलग तरीके से आपको पढ़ना पड़ता है। इतिहास कुछ ऐसी चीज़ है कि एक फिल्म चल रही है, एक फिल्म में जैसे एक हमारे यहाँ पे जुड़वा फिल्म देखी होगी आप लोगों ने, जुड़वा फिल्म है, तो एक जुड़वा फिल्म में दूसरी कहानी चल रही है, एक तरफ दूसरी कहानी चल रही है। तो कुछ देर के लिए आपको ये कहानी देखनी पड़ती है, फिर इसे पॉज करना पड़ता है, फिर दूसरी कहानी देखनी पड़ती है, फिर एक समय ऐसा आता है जब दोनों कहानियां मिल जाती है। तो ऐसे ही इतिहास होता है। अब दो मिनट के लिए इस कहानी को यहाँ तक आपने देख लिया है, इसे दिमाग में पॉज कीजिएगा और अंग्रेजों की कहानी हम चलने वाले। तो पिक्चर चेंज हो रही है, अंग्रेजों की कहानी आपके सामने अब आएगी। चलिए पहले समझ लेते हैं कि आखिरकार अंग्रेज इस समय पर कर क्या रहे थे। तो देखिए, जो अंग्रेज हैं, जो ब्रिटिशर्स हैं, तो हम जानते हैं कि 1600 में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होती है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होती है। अब अंग्रेजों का सबसे पहले हमको देखना है व्यापारिक विस्तार, कि अंग्रेजों ने भारत में अपना व्यापारिक विस्तार कैसे किया, अंग्रेजों ने इंडिया में अपना ट्रेडिंग, ट्रेडिंग एक्सपांशन कैसे किया, अंग्रेजों ने इंडिया में अपना ट्रेडिंग एक्सपांशन कैसे किया, व्यापारिक विस्तार कैसे किया। तो देखिए, सबसे पहला स्टेप जो होता है वो होता है 1611, और 1611 में जो मसूलीपट्टनम, जो मसूलीपट्टनम है वहां पर अंग्रेज अपनी पहली फैक्ट्री खोलते हैं। वहां पर अंग्रेज क्या करते हैं, अपनी पहली फैक्ट्री की स्थापना करते हैं। तो मसूलीपट्टनम में 1611 में अंग्रेजों के द्वारा अपनी पहली फैक्ट्री की स्थापना की जाती है, फर्स्ट फैक्ट्री को एस्टेब्लिश किया जाता है। इसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट जगह, क्योंकि 1608 में वो लोग सूरत आए थे, ये पॉइंट आपको पता ही होगा, लेकिन सूरत में उस समय फैक्ट्री खोलने की परमिशन उनको मिली नहीं थी, पर फाइनली 1613 में उन्हें सूरत में भी फैक्ट्री खोलने की परमिशन मिल जाती है और वो सूरत में फैक्ट्री ओपन करते हैं। कहां पर फैक्ट्री ओपन करते हैं? वो सूरत में फैक्ट्री खोलते हैं और सूरत में उन्होंने फैक्ट्री की स्थापना कर ली है। तो सूरत में भी उनके द्वारा फैक्ट्री की स्थापना की जा चुकी है। सोलह सौ उनतालीस का जब समय आता है, 1639 का समय आता है, तो मद्रास में भी वो, मद्रास के पास भी वो सेंट फोर्ट डेविड की स्थापना कर चुके हैं, जो कि आगे जाकर के कर्नाटक के युद्ध में बड़ी, अ, खतरनाक, अ, एक बड़ी, अ, स्ट्रेटेजिक पोजीशन बनती है।
मद्रास से लगभग 100 किलोमीटर, 120 किलोमीटर के आसपास ये है, जहां पर फोर्ट सेंट डेविस उन्होंने बनाया था। तो फोर्ट सेंट डेविस की स्थापना की जाती है। उसके अलावा हुआ ये कि इसी के साथ साथ 1661 का समय आता है और 1661 में उन्होंने पुर्तगालियों से, पुर्तगालियों ने उनको क्या गिफ्ट कर दिया था, तो जो पोर्चुगीज थे उनके द्वारा उन्हें मुंबई गिफ्ट कर दिया गया। क्या गिफ्ट कर दिया गया? मुंबई गिफ्ट कर दिया गया। तो मुंबई भी उनके पास में था। इसी बीच में दोस्त क्या होता है कि 1651 का समय आता है, 1651 का टाइम पीरियड आता है और 1651 में, 1651 में क्या होता है, तो 1651 में हुगली में, हुगली में भी ये फैक्ट्री की स्थापना करते हैं, हुगली में फैक्ट्री की स्थापना करते हैं। और यही क्या हो जाता है, ये हो जाती है अंग्रेजों की, अंग्रेजों की बंगाल में एंट्री। अंग्रेजों की क्या हो जाती है, बंगाल में एंट्री हो जाती है। अंग्रेजों की बंगाल में एंट्री यहां से हो जाती है। तो 1651 में, 1651 में हुगली में भी इन्होंने फैक्ट्री की स्थापना कर ली और इस तरीके से अंग्रेजों की बंगाल में एंट्री हो जाती है। यहां तक कहानी क्लियर है। तो ये क्या है, ये अंग्रेजों का व्यापारिक विस्तार है, ये इनका ट्रेडिंग एक्सपांशन है। अब व्यापारिक विस्तार के बाद दूसरा हमें डिस्कस करना है इनका राजनीतिक विस्तार कहां तक हो चुका है। इनका राजनीतिक विस्तार हमको डिस्कस करना है। दूसरा हमको डिस्कस करना है इनका पॉलिटिकल एक्सपांशन। पॉलिटिकल एक्सपांशन हमको डिस्कस करना है कि भारत में कैसे इनकी साम्राज्यवादी सोच आ जाती है, कैसे ये इंपीरियलिज्म मेजर को अपनाना स्टार्ट करते हैं और अब तक जो कंपनी इंडिया में सिर्फ और सिर्फ व्यापारिक कार्य कर रही थी, कैसे वो कंपनी एक व्यापारिक, कैसे वो कंपनी एक साम्राज्यवादी रूप धारण करती है, कैसे वो कंपनी एक इंपीरियलिस्टिक फॉर्म को लेकर के आती है। आइए समझते हैं। तो देखिए, इन्होंने इस चीज की स्टार्टिंग कहां से हुई, तो इस चीज का प्रारंभ हुआ यूरोपीय कंपनियों से प्रतिस्पर्धा, यूरोपीय कंपनियों से प्रतिस्पर्धा। तो जो यूरोपीय कंपनियां थीं उनसे इनका कंपटीशन स्टार्ट हुआ था, कंफ्लिक्ट स्टार्ट हुआ था। और इसी कंफ्लिक्ट में आप जानते हैं जो पुर्तगाली कंपनी है, तो पुर्तगाली कंपनी से इनका पहला विरोध होता है जब ये 1612 में सूरत में होते हैं। और इसी के बाद से पुर्तगाली धीरे धीरे बिल्कुल सेटल होते जाएंगे और फिर क्या होगा, इसी बीच में ब्राज़ील की खोज हो जाएगी और स्पेन और पुर्तगाल का पूरा ध्यान ब्राज़ील पे हो जाएगा। यहाँ पर वो ज़्यादा ध्यान देंगे नहीं, गोवा दमन दीव वाले इलाके में वो रह आएंगे। तो पुर्तगालियों से 1612 में इनका एक भिड़ंत होती है। इनकी जैसे ही वो 1612 में भिड़ंत होती है तो उसके बाद पुर्तगालियों से कुछ बड़ा हमको ये देखने के लिए नहीं मिलता कि बहुत बड़ा कंफ्लिक्ट पोर्चुगीज के साथ हो रहा है, सारी चीज़ें वहां पर सेटल डाउन हो जाती हैं। तो एक तो इनका पुर्तगालियों के साथ 1612 में संघर्ष होता है और वहां पर पुर्तगालियों से संघर्ष की समाप्ति हो जाती है और 1661 में पुर्तगाली अंग्रेजों को गिफ्ट कर देते हैं मुंबई।
इसके बाद एक फेज आता है डचेस के साथ। तो डच है तो 1659 के आसपास बैटल ऑफ बेदरा, बेदरा के युद्ध के द्वारा डचों की भी समाप्ति हो जाती है और डच के रूप में जो एक और शक्ति थी उसको भी लगभग ये खत्म कर देते हैं। तीसरी बड़ी ताकत थी वो थी फ्रेंच, फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी। तो फ्रेंच के साथ 1746 से 1756 के बीच में ये कर्नाटक युद्ध लड़ते हैं, कर्नाटक के युद्ध लड़े जाते हैं और कर्नाटक के युद्ध में भी एक युद्ध आता है, वो होता है वांडीवाश का युद्ध, वांडीवाश का युद्ध। और वांडीवाश के युद्ध के द्वारा जो फ्रेंच की चुनौती थी, जो फ्रेंच चुनौती थी, उसके बाद ये वांडीवाश की कहानी आती है। 1760 में वांडीवाश का युद्ध होता है और उसी के साथ जो एक बहुत बड़ा खतरा था फ्रांसीसी, वो भी खत्म हो चुका है। तो ये कंपनी का क्या है, साम्राज्यवादी विस्तार है। ये कंपनी का आपको क्या देखने के लिए मिल रहा है, पॉलिटिकल जो एक्सपांशन है वो देखने के लिए मिल रहा है। कैसे उन्होंने पुर्तगालियों को हराया, उसके बाद डचेस को भी अलग कर दिया, फ्रेंच को भी अलग कर दिया। अब पूरे के पूरे यूरोपीय जो व्यापारी अलग-अलग थे, तो सभी यूरोपीय व्यापारी लगभग खत्म हो चुके हैं और हेजेमनी किसका आ चुका है, एकाधिकार किसका आ चुका है, तो मोनोपोली यहाँ पर ब्रिटिश की इस्टेब्लिश होने वाली है। दूसरी बात, इसी साम्राज्यवादी क्रम में वो फर्रुखसियर, फर्रुखसियर के पास जाते हैं, फर्रुखसियर के पास जाते हैं और फर्रुखसियर के पास एक जॉन सरमन मिशन जाता है। कौन सा मिशन जाता है? जॉन सरमन मिशन जाता है। 1717 में फर्रुखसियर के पास जॉन सरमन का एक मिशन जाता है और इसी में एक डॉक्टर होते हैं और वो डॉक्टर फर्रुखसियर का एक फोड़े से इलाज कर देता है, जिससे खुश होके जॉन सरमन मिशन के इलाज से खुश होकर के जो फर्रुखसियर है, तो वो फर्रुखसियर एक शाही फरमान जारी करता है। क्या जारी करता है? अंग्रेजों को एक शाही फरमान जारी करता है और इस शाही फरमान में कहा जाता है कि अंग्रेज तीन हजार रुपए का वार्षिक कर देकर पूरे के पूरे बंगाल में, अब देखिए यहाँ पे कहानी जुड़ रही है, बंगाल में मुक्त व्यापार कर पाएंगे। दस हजार रुपए वार्षिक कर देकर के वो सूरत में मुक्त व्यापार कर पाएंगे, सूरत में। और जो बंबई में वो सिक्के ढालते हैं, बंबई में वो जो क्वाइन बनाते हैं, वो क्वाइन पूरे के पूरे मुगल साम्राज्य में वैलिड होंगे, पूरे के पूरे मुगल एम्पायर में वो चलेंगे। इतनी सारी रियायतें जब कंपनी को इस शाही फरमान से मिलती हैं तो इसी शाही फरमान को कहा जाता है कि ये कंपनी का मैग्ना कार्टा। इसे क्या कहा जाता है? कंपनी का मैग्ना कार्टा कहा जाता है, Magna Carta of the company कहा जाता है। याद रखिए जो सुनहरा फरमान, गोल्डन फरमान है, वो गोलकुंडा के नवाब ने जारी किया था। वो वो जो गोल्डन फरमान है वो फर्रुखसियर ने जारी नहीं किया था। तो मुगल बादशाह फर्रुखसियर के पास 1717 में जॉन सरमन का एक मिशन जाता है और वो बहुत सारी व्यापारिक रियायतें लेने में रियायतें ले पाता है और एक शाही फरमान जारी किया जाता है, जिसके बाद एक दस्तक मिलता है। दस्तक मतलब एक प्रकार का पास होता है। दस्तक क्या होता है? एक प्रकार का पास होता है। तो अंग्रेजों को एक दस्तक दिया जाता है कि आप तीन हजार रुपये वार्षिक कर दीजिए और पूरे बंगाल में आप स्वतंत्रता से व्यापार कीजिए। आप एक दस्तक दीजिए दस हजार रुपये वाला और पूरे सूरत में आप व्यापार कीजिए। और बम्बई में जो मुगल, जो अंग्रेजों के क्वाइन चलाए जाते थे वो पूरे मुगल साम्राज्य में वैलिड कर दिए जाते हैं। अब पता है इस इंटरेस्टिंग बात इन सब के बीच में क्या है? इन सब के बीच में इंटरेस्टिंग बात यह है कि 1717 में ही मुर्शिद कुली खान को बंगाल का नया सूबेदार बनाया जाता है और वो एक स्वतंत्र शासक होता है। हालांकि, हालांकि वो राजस्व बंगाल के, वो राजस्व मुगल बादशाह को भेजता है, वो रेवेन्यू जो है वो मुगल एम्परर को भेजता है, लेकिन वो एक इंडिपेंडेंट रूलर था और उस शासक की सहमति इसमें नहीं ली जाती है। पर हम आगे जाकर के देखेंगे कि मुर्शिद कुली खान और अलीवर्दी खान ने इस चीज़ को विरोध नहीं किया, इस चीज़ को उन्होंने अपोज नहीं किया। वो परेशान थे, वो इस दस्तक की प्रथा से, वो इस फरमान से बहुत ज़्यादा परेशान थे। वो हम देखेंगे क्यों परेशान थे, लेकिन वो इसका विरोध नहीं करते। ये बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है इतिहास की, इसको हम अभी आगे जाकर के देखेंगे। तो इस तरह की कहानी अंग्रेजों की भारत में चल रही है, जब बंगाल में एक अलग कहानी चल रही है। मैंने कहा था ना दो जुड़वा की कहानी है, वो बंगाल की कहानी वहां पॉज करके रखी है आप लोगों ने, और ये अंग्रेजों की कहानी में इतनी चीजें आपको याद रखना है, इतनी चीजें आपको समझ में आनी चाहिए। क्लियर? यहां तक बात क्लियर हुई। अब उसी सवाल पर हम वापस आ जाते हैं कि साहब बंगाल में अंग्रेजों ने इतना ज़्यादा इंटरेस्ट क्यों लिया, आखिरकार वो क्या कारण था कि बंगाल में ये इतना ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहे थे। अब इन चीज़ों को हमें बंगाल से जोड़ना है, तो चलिए समझते हैं एक एक चीज़ को। देखिए, बंगाल में अंग्रेजों की रुचि के कारण या इंटरेस्ट के कारण कुछ इस प्रकार से हैं। पहला सबसे बड़ा कारण है कि बंगाल की आर्थिक संपन्नता। बंगाल की आर्थिक संपन्नता, बंगाल एक बहुत ज़्यादा इकोनॉमिकली प्रॉस्परस एरिया है और अभी हमने देखा कि ब्रिटेन का जो एशिया का 60% जो व्यापार है वो बंगाल से ही हो रहा था। दूसरी बात वही है कि बंगाल में समुद्री स्थिति थी, बंगाल में इनको स्ट्रॉन्ग नेविगेशनल चीज़ें मिल रही थी जिसकी वजह से इनका व्यापार भी आसान हो रहा था और आगे जाकर के अगर किसी भी प्रकार के बल की आवश्यकता पड़ती तो वो भी वो यहाँ से कैरी कर लेते। तीसरी बड़ी चीज बंगाल के बारे में ये थी कि ये उनकी साम्राज्यवादी नीति का एक हिस्सा था।
साम्राज्यवादी नीति, ये उनकी इंपीरियलिज्म पॉलिसी का एक हिस्सा था जिसके तहत बंगाल पर भी वो कब्जा करना चाहते थे और कब्जा करके इसके, इससे अधिकतम, अधिकतम लाभ अर्जित करना चाहते थे, मैक्सिमम प्रॉफिट वो यहाँ से अर्न करना चाहते थे। जो हर एक चीज का इनका उद्देश्य रहेगा, वो पॉइंट मैंने पिछली ही बार में आपको क्लियर किया था कि हर एक चीज में आपको देखने के लिए मिलेगा कि ये मैक्सिमम प्रॉफिट हर जगह से अर्न करना चाहते हैं। इनका उद्देश्य ही है भारत में अधिकतम व्यापार को करना। तो ये उनके उद्देश्य हो जाएंगे कि बंगाल की आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी है, बंगाल में समुद्री परिवहन आपको देखने के लिए मिल रहा है, साम्राज्यवादी सोच है। और इसी क्रम में जो कर्नाटक का युद्ध हो रहा है, कर्नाटक के जो युद्ध हो रहे हैं और ब्रिटेन में और यूरोप में, यूरोप में आप जानते हैं दो अलग-अलग बैटल इसी समय पर लड़े जाएंगे। यूरोप में एक सप्तवर्षीय युद्ध लड़ा जाएगा, एक सेवन ईयर बैटल लड़ा जाएगा, और दूसरा यूरोप में ऑस्ट्रिया का उत्तराधिकारी युद्ध लड़ा जाएगा। अगर पुराने लेक्चर आपने देखे तो समझ रहे होंगे आप, ऑस्ट्रिया का उत्तराधिकार का युद्ध लड़ा जाएगा, ठीक है, एक सेवन ईयर बैटल लड़ा जाएगा और ऑस्ट्रिया का सक्सेशन बैटल भी वहां पर लड़ा जाएगा। तो एक तो भारत में ये कर्नाटक का युद्ध लड़ रहे हैं, यूरोप में ये दो अलग युद्ध लड़ रहे हैं। तो इन, इन युद्धों को लड़ने के लिए, इन बैटल को लड़ने के लिए इन्हें आवश्यकता है मनी की। इन्हें किसकी आवश्यकता है? इन्हें मनी की आवश्यकता है, इन्हें पैसे की आवश्यकता है। और वो पैसा अब यूरोप से मिल नहीं पा रहा उतनी बड़ी मात्रा में, क्योंकि यूरोप में भी बैटल चल रहा है। तो उस पैसे के लिए सबसे अच्छा जो सोने की चिड़िया थी, जो उस समय सोने की चिड़िया का काम करती या सोने का अंडा देने वाली मुर्गी का जो काम करती, वो उस समय काम किया बंगाल ने, और इसलिए इनको बंगाल की आवश्यकता थी। चार कारण। अब पांचवा कारण भी आपको समझना होगा, और पांचवी कहानी जुड़ी हुई है बुलियन से। किससे जुड़ी हुई है? बुलियन से ये पांचवी कहानी जुड़ी हुई है। साहब बुलियन क्या होता है? तो बुलियन होता है सोना और चांदी, जो एक्सपेंसिव मेटल होता है, सोना और चांदी, इसमें प्लेटिनम डायमंड वगैरह भी आप जोड़ देंगे तो सोना चांदी को बुलियन कहा जाता था। और इस समय पूरे के पूरे यूरोप में एक सोच चलती थी, वो थी वणिकवाद। वो कौन सी सोच था? वणिकवाद, मर्केंडलिज्म। मर्केंडलिज्म का एक कंसेप्ट चलता था, वणिकवाद की एक सोच पूरे के पूरे यूरोप में चल रही थी, मर्केंडलिज्म का कंसेप्ट पूरे के पूरे यूरोप में चल रहा था। तो साहब ये वणिकवाद क्या होता है, मर्केंडलिज्म क्या होता है, समझिएगा वणिकवाद का अर्थ क्या होता है। वणिकवादी सोच ये कहती है कि एक राज्य को, एक राज्य को अपने पास, अपने पास अधिक से अधिक मात्रा में, अपने पास अधिक से अधिक मात्रा में, अधिक से अधिक मात्रा में अधिक से अधिक मात्रा में क्या रखना चाहिए, तो अपने पास अधिक से अधिक मात्रा में बुलियन रखना चाहिए। क्या रखना चाहिए? अधिक से अधिक मात्रा में अपने पास बुलियन रखना चाहिए, उसे मैक्सिमम अमाउंट बुलियन, मतलब अधिक से अधिक मात्रा में अपने पास सोने, चांदी और डायमंड, एक्सपेंसिव मेटल का कलेक्शन अपने पास करना चाहिए। अब हुआ ये कि इसी समय यूरोप में ये वणिकवादी विचारधारा आ गई, लेकिन, लेकिन जब ये अंग्रेज इंडिया आते थे ट्रेड करने के लिए, तो ये भारत से वस्तुएं खरीदने के लिए आते थे, गुड्स खरीदने के लिए आते थे। तो जब ये भारत से गुड्स खरीदने के लिए आते थे तो बदले में भी तो कुछ देना पड़ेगा। और भारत के जो व्यापारी हैं उस समय मुद्रा वगैरह का कंसेप्ट तो था नहीं, डॉलर वगैरह का कंसेप्ट तो था नहीं। तो बदले में जो यहाँ के पूरे के पूरे व्यापारी हैं वो कहा करते थे कि साहब बदले में, बदले में हम सिर्फ क्या लेंगे, या तो हम सोना लेंगे या तो हम चांदी लेंगे, या तो हम गोल्ड लेंगे या तो हम सिल्वर लेंगे। अब दोस्त मैं अभी बता रहा हूँ, अभी हमने डिस्कस किया कि यूरोप में इस समय वणिकवादी सोच चल रही है और जो यूरोप में राजा या रानी है वो कह रहे हैं कि देखो भैया सोना और चांदी को दूसरे देशों से यहाँ लेकर के आओ, हमसे लेकर के दूसरे देशों को देने मत जाओ। तो वहाँ से क्या होता है कि जो बुलियन की आपूर्ति है वो अब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को नहीं हो पा रही है। सोने और चांदी की जो आपूर्ति है वो अब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को नहीं हो पा रही है, तो ना उनको गोल्ड मिल रहा है ना उनको सिल्वर मिल रहा है। क्लियर? तो अब उन्हें यह लग रहा है कि अगर हमें इस व्यापार को कंटिन्यू करना है, अगर हमें इस ट्रेड को कंटिन्यू करना है, तो हमें कुछ ऐसा करना होगा कि हमें इंडिया से ही क्या मिल जाए, सोना और चांदी मिल जाए। तो इसी इंडिया, इंडिया से ही हम सोना चांदी लेंगे और इसी सोना चांदी को हम इंडिया में ही यूज करेंगे और यहां से हम वस्तुएं लेकर के जाएंगे और यूरोप में हम इनको सेल करेंगे। मतलब आप समझ रहे हो कितनी भयानक चीज है। यहीं से स्टार्ट होता है ड्रेन थ्योरी की, यहीं से स्टार्ट होती है वेल्थ ड्रेन थ्योरी की जो हम बात करते हैं वो यहीं से स्टार्ट होती है, जो दादा भाई नौरोजी ने बहुत आगे जाकर के बनाई कि किस तरीके से भारत से वेल्थ का ड्रेन किया गया, किस तरीके से इंडिया की वेल्थ का ड्रेन किया गया, इंडिया के पैसे का यूज वो कर रहे हैं अपने ट्रेड को बढ़ाने के लिए और जाकर के चीजों को सेल कर रहे हैं यूरोप में। तो ये एक और चीज आपको देखने के लिए मिलती है कि जो बुलियन का कंसेप्ट निकल करके आया, जो बेसिकली वणिकवाद पर आधारित था, जो मर्केंटलिज्म पर आधारित था, वो किस तरीके से चीजों को प्रभावित कर रहा है। अब वो क्या करेंगे, इंडिया में जैसे ही वो बंगाल पे कब्जा करेंगे तो भयंकर लूट करेंगे बंगाल की, अथाह लूट करेंगे बंगाल की, और इतना बंगाल को लूटेंगे और जितना भी सोना चांदी वो अर्जित करेंगे वो भारत में ही व्यापार करने में लगाएंगे और सारा व्यापार कर करके यूरोप लेकर के जाएंगे और मैक्सिमम प्रॉफिट वो यहाँ पर अर्न करने वाले हैं। ये कुछ ऐसा बिजनेस है जिसमें जीरो इन्वेस्टमेंट है लेकिन थाउजेंड्स टाइम आपको प्रॉफिट यहाँ पर मिलने वाला है।
आपका निवेश बिल्कुल शून्य है और आपको हजारों गुना मुनाफा यहां से मिलने वाला है। तो इन सब कारणों की वजह से, इन सब कारणों की वजह से अंग्रेजों की जो रुचि है, अंग्रेजों का जो इंटरेस्ट है वो कहां पर बढ़ता है? अंग्रेजों की जो रुचि है साहब वो बंगाल में बढ़ जाती है। अंग्रेजों की जो रुचि है वो कहां पर बढ़ जाती है? बंगाल में बढ़ जाती है और अंग्रेजों का इंटरेस्ट बंगाल में बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। अब इस इंटरेस्ट के चलते उन्होंने क्या-क्या काम करना स्टार्ट किया? इस इंटरेस्ट के चलते 1651 में उन्होंने फैक्ट्री खोल ली हुगली में, ठीक है, लेकिन अभी सीमित व्यापार हो रहा है। इसी इंटरेस्ट के चलते 1717 में वो फर्रुखसियर से, फर्रुखसियर से मिले और उन्होंने गोल्डन फरमान ले लिए, सॉरी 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 उन्होंने रॉयल फरमान ले लिया, उन्होंने शाही फरमान ले लिया, जिसे कहा जाता है कि कंपनी का मैग्ना कार्टा था। इसी के चलते उन्होंने अली अलीनगर अली अलीनगर की संधि भी की, जो कि जाकर के फेल हो जाती है। इसी के चलते उन्होंने सत्रह सौ सत्तावन में पलासी का युद्ध भी लड़ा, बैटल ऑफ पलासी को उन्होंने लड़ा, बैटल ऑफ पलासी को। इसी के चलते उन्होंने सत्रह सौ चौंसठ में क्या किया, सत्रह सौ चौंसठ में उन्होंने बक्सर का युद्ध लड़ा और पूरे के पूरे बंगाल पर उन्होंने कब्जा कर लिया। लेकिन यही कब्जा आगे जाकर के भारत की स्वतंत्रता आंदोलन के बीज बोने वाला था, यही कब्जा आगे जाकर के इंडिया के लिए सीट देने वाला था नेशनल इंडिपेंडेंस के लिए। कैसे? देखिए, सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर के युद्ध के बाद अंग्रेजों का भारत पर पूरी तरीके से नियंत्रण हो जाता है। बंगाल, बिहार, उड़ीसा, मद्रास, बंबई, इन पूरे इलाकों पर अंग्रेजों का एक छत्र राज हो चुका है, पूरे तरीके से वही रूल कर रहे हैं। अब आगे जाकर के बंगाल जो है, बंगाल जो है वो सत्ता का केंद्र बनता है। बंगाल जो है वो सत्ता का केंद्र बनता है, वो आर्थिक केंद्र बनता है और वही शिक्षा का केंद्र बनता है। इंग्लिश में आगे जाकर के बंगाल सेंटर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन बनता है, centre of economic activity already है, और वो शिक्षा का केंद्र बनता है, सेंटर ऑफ एजुकेशन बनता है। कैसे बनता है समझिए। देखिए, सत्ता का केंद्र ऐसे बनता है कि सत्रह सौ तिहत्तर में एक रेगुलेटिंग एक्ट लाया जाता है, रेगुलेटिंग एक्ट लाया जाता है और सत्रह सौ तिहत्तर में जो रेगुलेटिंग एक्ट लाया जाता है उसके द्वारा बंगाल का जो गवर्नर जनरल होता है, बंगाल का जो गवर्नर जनरल होता है उसे बाकी सभी गवर्नर जनरलों का हेड बना दिया जाता है और एक प्रकार से बंगाल ही पूरे के पूरे भारत में ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन का केंद्र बन जाता है, ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन का सेंटर बन जाता है। पहली चीज। दूसरी बात, सारी की सारी economic activity, maximum economic activity Bengal से ही परफॉर्म की जा रही थी। एजुकेशन का सेंटर भी यहीं पर बनता है। 1835 में जब इंग्लिश एजुकेशन एक्ट लाया जाता है, जब इंग्लिश एजुकेशन एक्ट लाया जाता है जो कि थॉमस बेबिंगटन मैकॉले लेकर के आता है, तो उसके बाद बंगाल ही वो जगह होती है जहां से आपको एजुकेशन का स्प्रेड देखने के लिए मिलता है और बंगाल से अंग्रेजी शिक्षा प्रारंभ होती है। अब बंगाल के बारे में हम क्या जानते हैं कि बंगाल शुरू से आर्थिक रूप से संपन्न जगह रही है। यहाँ पर बड़े-बड़े कुलीन घर के लोग थे, यहाँ पर अमीर भी रहते थे, ठीक है, भारतीय थे लेकिन वो अमीर थे, उनके पास बड़े-बड़े ज़मींदार इस समय पर हुआ करते थे। स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था भी यहाँ पर चलाई गई थी, सारी चीज़ें हमको देखने के लिए मिल रही। तो ज़मींदार वर्ग यहाँ पर अभी भी है, जो ज़मींदार सेक्शन है वो यहाँ पर हमको देखने के लिए मिलता है। फिर क्या होता है, इसी इंग्लिश एजुकेशन का सहारा लेकर के जो भारतीय हैं, जो भारतीय हैं वो अध्ययन करते हैं। वो क्या करते हैं, वो अध्ययन करते हैं, वो स्टडी करते हैं। वो सिर्फ भारत में रहकर के स्टडी नहीं करते, वो भारत से बाहर जाते हैं। और जब वो भारत से बाहर जाते हैं तो भारत से बाहर जाने के बाद वो ब्रिटेन जाते हैं, अमेरिका जाते हैं, यूरोप जाते हैं और वहाँ पर जाकर के चीज़ों को देखते हैं। और जब वो ब्रिटेन, अमेरिका और यूरोप जाते हैं तो उनको कुछ चीज़ें दिखाई देती हैं। उनको वहाँ पर स्वतंत्रता दिखाई देती है, इंडिपेंडेंस दिखाई देती है, उनको वहाँ पर समानता दिखाई देती है, उनको वहाँ पर इक्वालिटी दिखाई देती है। और ये दो क्वालिटी लेकर के वो इंडिया वापस आते हैं और भारत में आकर के राष्ट्रीय आंदोलन प्रारंभ करते हैं, इंडिया में आकर के नेशनल मूवमेंट स्टार्ट करते हैं। और ये राष्ट्रीय आंदोलन दो प्रकार से प्रारंभ होता है। एक क्रांतिकारी आंदोलन के रूप में, आप जानते हैं बड़े-बड़े क्रांतिकारी आंदोलन बंगाल में हुए हैं। एक होता है रिवोल्यूशनरी मूवमेंट के रूप में, जिसका बेस होता है हिंसा, जहां पर हिंसा की जाती है, जहां पर आपको हिंसा देखने के लिए मिलती है। और दूसरा होता है शांतिपूर्वक तरीके से, ठीक है, और शांतिपूर्वक तरीके में आपको इंडियन नेशनल कांग्रेस देखने के लिए मिलती है और इसी के तहत आपको स्वदेशी आंदोलन देखने के लिए मिलता है, जो कि सोलह सौ, उन्नीस सौ छह के, उन्नीस सौ छह सात में हुआ था बंग भंग विभाजन के विरोध में। अब इसका परिणाम ये होता है, इसका परिणाम ये होता है कि 1911 तक आते आते बंगाल जो है वो अंग्रेजों के लिए एक समस्या बन जाता है। समस्या इसलिए बन जाता है क्योंकि यहाँ पर बड़ी मात्रा में विद्रोह होना प्रारंभ हो जाते हैं, बड़ी मात्रा में यहाँ पर रिवोल्ट होना स्टार्ट हो जाते हैं और इन विद्रोहों के कारण यहाँ पर शांति व्यवस्था जो है, शांति व्यवस्था यहाँ पर कमजोर हो गई थी। तो अब उनके लिए ये उतना अच्छा केंद्र नहीं रहता है। तो इसी कारण वो क्या करते हैं, 1611 में जब जॉर्ज पंचम आता है, जब जॉर्ज पंचम आता है तो वो राजधानी परिवर्तन की बात करते हैं, वो राजधानी परिवर्तन करते हैं, वो कैपिटल शिफ्ट करते हैं और 1611 में ही कोलकाता के स्थान पर दिल्ली को कैपिटल बनाया जाता है। हालांकि दिल्ली का जो उद्घाटन है, दिल्ली का जो उद्घाटन है वो सोलह सौ उन्नीस सौ इकतीस में किया जाता है, जब इसको दो व्यक्ति, एक एडवर्ड लुटियन और दूसरा व्यक्ति होता है हार्वर्ड ब्रेकर, बना करके तैयार कर देते हैं और 1631 में लॉर्ड इरविन के द्वारा इसके उद्घाटन किया जाता है। तो इस तरीके से बंगाल का महत्व निकल करके आएगा, इस तरीके से चीज़ें बंगाल से लेकर के दिल्ली तक पहुंचेंगी और ये बंगाल का महत्व है। तो अब मुझे नहीं लगता कि इसके बाहर कोई मुख्य परीक्षा का प्रश्न जाना चाहिए। अगर मैंने फिर से कहा है, चीज़ों को अगर आप थीम बना करके पढ़ेंगे और चीज़ों को जोड़ करके पढ़ेंगे तो आप चीज़ों को समझ पाएंगे। अब बंगाल से रिलेटेड कोई भी प्रश्न आपको आ जाए कि ब-, UPSC में अगर प्रश्न आता है कि बंगाल एक बंगाल ने समस्त भारतीय आंदोलन की पृष्ठभूमि तैयार की, इसी प्रकार के प्रश्न आते हैं। बंगाल ने भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की एक पृष्ठभूमि तैयार की, इस बात से आप कहाँ तक सहमत हैं, अपने विचार इसके लिए प्रस्तुत करें। तो उसमें आपको यही तो बताना है कि इस तरीके से बंगाल ने एक पृष्ठभूमि तैयार कर दी, अंग्रेजों ने यहाँ पर अटैक, अ, कब्जा किया, कब्जा करने के बाद यही उनका एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर बना, यही उनका इकोनॉमिक सेंटर बना, यही उनका एजुकेशन सेंटर बना। तो दोस्त आज के लेक्चर में हम इतनी ही बातें डिस्कस करेंगे, आज के लेक्चर में हम इतनी ही बातें डिस्कस करेंगे। बाकी कल हम समझेंगे बंगाल के नवाबों की कहानी को कि बंगाल में जो नवाब आए, मुर्शिद कुली खां, अली वर्दी खां, सिराजुद्दौला की कहानी को, फिर हम पलासी के युद्ध पे चलेंगे, फिर हम बक्सर के युद्ध की बात करेंगे और बंगाल की स्टोरी को हम वहाँ पर खत्म करेंगे। तो आज के लेक्चर को अगर हम समराइज़ करें, आज के लेक्चर को अगर हम समअप करें, तो हमने आज के लेक्चर में देखा कि बंगाल की स्थिति क्या थी। बंगाल एक मुगलों के अधीन एक प्रांत था जहाँ पर नवाब और जहाँ पर सूबेदार और दीवान के माध्यम से शासन किया जाता था। 1651 से लेकर के 1707 के बीच में औरंगजेब का जब तक शासन रहता है तो बहुत सशक्त स्थिति होती है पूरे के पूरे मुगल साम्राज्य की। उस समय पर जो बंगाल का नवाब होता है वो सूबेदार होता है, वो अली, अली मुशान होता है, और जो वहाँ का दीवान होता है वो मुर्शिद कुली खान होता है। 1717 में मुर्शिद कुली खान को वहाँ का नवाब बना दिया जाता है। उसके बाद हमने देखा कि पूरे के पूरे बंगाल की विशेषताएं क्या थी, तो आर्थिक रूप से संपन्न था, समुद्री परिवहन यहाँ पर बहुत अच्छी मात्रा में था, शांति यहाँ पर बहुत ज़्यादा थी, बड़ी मात्रा में यहाँ से ट्रेड किया जाता था। उसके हमने कुछ प्रमाण भी देखे। फिर हमने अंग्रेज़ों की पूरी कहानी को देखा कि अंग्रेज कैसे भारत में आए, कैसे उन्होंने अलग-अलग जगह पर व्यापारिक एकाधिकार स्थापित किया, कैसे उन्होंने अलग-अलग जगह पर पॉलिटिकल जो मोनोपोली है वो एस्टेब्लिश की। हमने अंग्रेजों की पूरी कहानी को देखा और उसे हमने अंततः अपने राष्ट्रीय आंदोलन से जोड़ा और दिल्ली के राजधानी परिवर्तन तक हमने बात कर ली। तो ये कहानी हमने अब तक डिस्कस की है। दो मिनट में आपको इसकी पीपीटी भी दिखा देता हूं, फिर हम कल डिस्कस करेंगे। बाकी बहुत सी चीज़ें आपको लिखना पड़ेगा, तो आप प्लीज़ इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। पीपीटी में कुछ जरूरी बातें मैंने यहाँ पर लिख दी हैं, जैसे कि बंगाल की पृष्ठभूमि, तो मुगल शासन के अधीन बंगाल एक प्रांत था और बंगाल के नवाब इस पर शासन करते थे। Bengal was a province under the Mughal rule and Nawab of the Bengal ruled it. Bengal के तहत बिहार और उड़ीसा आते थे। मुगल बादशाह बंगाल पर सूबेदार और दीवान के माध्यम से शासन करते थे। सोलह सौ इक्यावन में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी फैक्ट्री हुगली में स्थापित की। बंगाल आर्थिक और भौगोलिक रूप से संपन्न प्रांत था। Bengal was an economically and geographically prosperous province. कारण थे उसका उपजाऊ होना, खनिज संसाधन संपन्न होना, समुद्र तटीय स्थिति का होना, शांति थी। शेष भारत में मराठा आक्रमण, जाट विद्रोह, नादिर शाह, अहमद शाह अब्दाली का विनाश हो चुका था, ये हम देख चुके हैं। और इसके प्रमाण क्या-क्या हैं, तो ब्रिटेन को एशिया से प्राप्त होने वाली वस्तु में साठ प्रतिशत बंगाल से ही जाती थी। निर्यात से लगभग साढ़े छः करोड़ रुपए की चांदी अर्जित की थी। रेशमी और सूती वस्त्रों का निर्यात मुगली बंदरगाह से किया जाता था। अंग्रेजों की रुचि के कारण साम्राज्यवादी महत्वाकांक्षा, कर्नाटक के युद्ध के लिए आर्थिक सहायता और बुलियन की आपूर्ति थी। यहाँ तक चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं। अब कल से हम बंगाल के शासकों को पढ़ना स्टार्ट करेंगे, हम बंगाल के रूलर्स को पढ़ना स्टार्ट करेंगे। तो दोस्तों आप बताइएगा कि ये जो नया तरीका हमने पढ़ने का निकाला है वो तरीका कैसा है। आई विश आपको ये तरीका पसंद आया होगा, पर जो भी आपके सजेशंस हैं वो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। दूसरी बात, लेक्चर अल्टरनेट डेज पर ही आएगा। एक दिन modern history का लेक्चर, एक दिन वर्ल्ड ज्योग्राफी का लेक्चर। वर्ल्ड ज्योग्राफी का जो लेक्चर आ रहा है वो लेट्स क्रैक एमपी वाले चैनल पर आ रहा है, लेकिन उसमें सारी चीज़ों को मैंने कवर किया है। अगर उठा करके आप अभी मेरे आठ लेक्चर देखेंगे तो बहुत डिटेल में मैंने वहाँ पर कवर किए हैं। क्लियर? तो दोस्तों अगर आप UPSC की तैयारी करना चाहते हैं तो Unacademy के प्लस प्लेटफॉर्म पर बहुत बढ़िया टीचर्स आपको पढ़ा रहे हैं। वहाँ पर मृणाल सर आपको पढ़ा रहे हैं, दीपांशु सर पढ़ा रहे हैं, रोमन सर पढ़ा रहे हैं, सुनील सर के लेक्चर हैं। Everyone is teaching at the plus platform. पूरे बैच कोर्सेज चल रहे हैं, एक एक साल का पूरा प्रीलिम्स और मेंस की पूरी तैयारी आप एक सिंगल प्लेटफॉर्म पर कर सकते हैं। तो आप वहाँ पर मेरा कोड यूज़ करें SG10, ताकि आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिले। और थर्टी सिक्स थाउजेंड एक साल का चार्ज है और forty three thousand two hundred rupees two years का चार्ज है। आप मेरा कोड यूज़ कर सकते हैं S G ten to get the ten percent discount. Thank you so much guys, thank you so much, take care.